नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living channel पे और बिल्कुल <laughs> बैकग्राउंड में आपको बहुत तेज़ तेज़ बादलों की आवाज़ आ रही होगी, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो को मैंने बना तो दिन में लिया था जब मौसम ठीक था, लेकिन अब मैं इसकी रिकॉर्डिंग शाम के टाइम कर रही हूँ जब खूब तेज़ बरसात हो रही है और खूब बादल भी गरज रहे हैं। तो बिल्कुल मुझे भी अच्छा लग रहा था कि आपको ये बैकग्राउंड में बारिश की और इस तरह से बादलों की आवाज़ आए, अच्छा लगे आपको। तो बिल्कुल दोस्तों, आज जो हमारा सबसे फेवरेट प्लांट ही कह लो, फेवरेट क्यों, वो सभी का फेवरेट ही है, <laughs> ऐसा नहीं है कि मेरा मेरा फेवरेट हो या gardening के जो शौकीन लोग हों उनका फेवरेट हो। दोस्तों वो प्लांट चाहे कोई gardening का शौक़ रखता है नहीं रखता है, वो प्लांट सभी का ही फेवरेट है। तो ये है अपना गुलाब का प्लांट। और बिल्कुल दोस्तों, ये आज का वीडियो जो है हम देसी गुलाब पे ही बस एक दो शेयर करेंगे, कह लो। तो बिल्कुल दोस्तों, जैसा कि मेरे पास बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे थे, मेरे बहन भाइयों के कमेंट आ रहे थे, तो वो पूछ रहे थे कि देसी गुलाब की जो ग्रोथ है वो अब हम कैसे बढ़ाएं और ज़्यादा flowering कैसे लें। तो दोस्तों सबसे पहले तो यही समझ लो कि देसी गुलाब को प्रून करने से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। जितना आप उसकी अच्छे से प्रूनिंग करते हो उतनी ही उस पर अच्छी अच्छी ब्रांचेस बनती हैं और उतने ही बढ़िया किस्म का फिर गुलाब मिलता है आपको, भरा भरा सा। तो आगे के 2-4 महीने भी गुलाब वाले हैं। वैसे देसी गुलाब दोस्तों आपका सारे साल आता रहता है, बस थोड़ा सा जो साइज़ है ना वो छोटा इसलिए हो जाता है लू के कारण, गर्मी के कारण, वो भी 1-2 महीने के लिए। फिर जैसे ही बरसात वाला मौसम आना शुरू होता है फिर आपका साइज़ ठीक हो जाता है। तो देसी गुलाब दोस्तों ऐसा प्लांट है जिसको कि आप कभी भी और कहीं भी लगा सकते हो, चाहे आप इसको गमलों में लगाओ, क्यारियों में लगाओ, चाहे आपके यहाँ गर्म मौसम है तब लगाओ या ठंडे मौसम वाले लोग हैं वो लगाओ। लेकिन दोस्तों जो परफेक्ट टाइम होता है इसको लगाने का, या तो आप इसको लगाओ सितंबर अक्टूबर में, थोड़ी सी ठंडक आ जाती है मौसम में, और या फिर इसको अब लगाओ जब ठंड ख़त्म हो चुकी है तब लगाओ। तो इसका ऐसा कुछ नहीं है कि आप लगाते हुए डरो इसको या इसकी कोई इतनी ज़्यादा देखभाल की आपको ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात यही है कि गुलाब का कोई भी प्लांट हो, चाहे वो आपका देसी या अंग्रेजी है, खुराक वो और पौधों से ज़्यादा ही मांगता है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात कि गुलाब के जो पौधे हैं वो जल्दी से जल्दी ना फंगस वगैरह से बहुत जल्दी इफेक्ट हो जाते हैं और मतलब बहुत तरह की समस्या इन पे आ जाती है, स्पाइडर अटैक हो जाता है, ये वो, तो बहुत जल्दी ना इन्फेक्शन में जल्दी आ जाते हैं, किसी भी तरीके का हो। तो गुलाब एक बड़ा टची सा प्लांट है, इसको अगर आप लगाते हो, चाहे कोई भी वैरायटी आप लगाते हो, थोड़ा सा आपको इसको ध्यान देना होता है, चाहे आपके गमले में लगे हैं चाहे आपके क्यारी में लगे हुए हैं। तो जब भी दोस्तों आप नर्सरी से गुलाब लाते हो, मैंने वैसे वीडियो बना रखा है, शायद इंग्लिश गुलाब पे है वो, लेकिन तरीका वही है। तो जब भी आप गुलाब लाते हो, सबसे पहले तो दोस्तों ये जान लो कि गुलाब को ना डिकम्पोज वाली चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। जो फुली डिकम्पोज चीज़ें होती हैं ना, जैसे गोबर की खाद होगी, वर्मी कंपोस्ट होगी आपकी, और ये चाय की पत्ती डेली जो हम छान के ऐसी फेंक देते हैं डस्टबिन में, ये होगी। तो इस तरह की चीज़ें ना इसे डिकम्पोज वाली बहुत अच्छी लगती हैं। और जब आप ये अपने प्लांट को देना शुरू करते हो तो आप यकीन मानो कि आपके गुलाब के पौधे की रंगत भी बहुत सुंदर हो जाती है, और दूसरा जब उस पर फूल खिलते हैं तो वो भी बहुत ही पहले से अच्छी क्वालिटी के खिलते हैं, वो आप खुद ही महसूस करोगे क्योंकि आपने उसको ध्यान देना शुरू कर दिया। गुलाब का दोस्तों कोई भी प्लांट हो, आपका अफेक्शन मांगता है वो। अगर आप सब कुछ दे भी रहे हो ना और उससे टच ही नहीं हो रहे, आप डेली उसको नहीं देख रहे, उसको प्यार नहीं कर रहे या उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे, तो बिल्कुल ऐसे छोटे बच्चे की तरह ही होता है वो, बिल्कुल ऐसे बिगड़ जाता है। तो थोड़ा सा ये प्लांट है जो आपकी अफेक्शन मांगता है। और बिल्कुल दोस्तों जब आपने इसको लगाना है देसी गुलाब को, तो आपने एक बात का ध्यान रखना है कि कभी भी जो भी इन्फेक्टेड ब्रांच हो, जैसा कि मैंने पहले वीडियो में भी दिखा रखा है कैसे लगाना है आपने, कभी भी कोई पत्तों पे इन्फेक्शन हो या ब्रांचेज आपको लग रही है अच्छी नहीं है या डेड हेडिंग शुरू हो जाती है कई बार इसकी, तो आपको इसकी सफाई करके ही इसको ट्रांसप्लांट करना है या रिपोर्ट करना है किसी भी गमले में या क्यारी में। पहले उसकी अच्छे से साफ सफाई कर लें, सारी उसकी जो ख़राब पत्तियां हैं वो हटा दें, जो ब्रांचेस ख़राब हैं वो हटा दें, और बिल्कुल उसको साफ सुथरा करके तब आपने उसको लगाना है। सेकंड बात आती है दोस्तों कि गुलाब को सबसे ज़्यादा चीज़ क्या पसंद आती है, तो दोस्तों ये कह दूँ, इसको पत्तियों की जो खाद होती है ना वो ज़्यादा अच्छी लगती है, और गाय के गोबर वाली जो खाद होती है वो इसको सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है। उसके बाद तो आप इसके रिजल्ट देखोगे ना, मतलब वाकई में जिन लोगों ने प्रयोग कर रखा है वो मुझे कमेंट करके फिर बता ही देंगे कि वाकई में इसके रिजल्ट बहुत अच्छे होते हैं। और थर्ड दोस्तों आते हैं अब इसके इन्फेक्शन के ऊपर। तो इन्फेक्शन दोस्तों इस पे होता तो है ही, तो आपने उसके लिए क्या करना है, एक तो सोइल में इन्फेक्शन ना हो इसके लिए आप जब इसको लगाते हो ना तो थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, दालचीनी पाउडर, इन तीनों को मिक्स करके भी अपनी सोइल में लगा दिया करो, ताकि किसी भी तरह के कोई इन्फेक्शन वाले, फंगस वाले या छोटे छोटे कीट कीटाणु होते हैं जो कई बार गुलाब की, जो देसी गुलाब होता है ना दोस्तों, उसमें मिठास होती है, तो कई बार ऐसे कीटाणु होते हैं जो इसकी जड़ों को खा जाते हैं और धीरे धीरे हमारा प्लांट डेड होना शुरू हो जाता है।
तो उन सभी कीटाणुओं को मारने के लिए जो कि हमारी जड़ों को नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो आपने ये चीज़ें अपनी सोइल में मिलानी है इसको लगाते वक्त, चाहे आप क्यारी में लगाओ चाहे आप गमले में लगाओ। और दोस्तों ना तो इसको गुलाब को ज़्यादा पानी पसंद है ना कम पानी पसंद है, और थोड़ी सी इसको बंधी हुई मिट्टी पसंद है। मैं फुली ड्रेनेज बिल्कुल भी नहीं कहूँगी। और पानी देने का भी दोस्तों एक तरीका होना चाहिए, आपका एक टाइम होना चाहिए कि आप पानी दे कैसे रहे हैं। एक उठाया मग्गा एक साइड में डाल दिया, वहाँ एक छेद हो गया और वहाँ से फिर हवा अगर जड़ों में घुस गई ना तो फिर प्लांट सारा खराब हो जाएगा। पानी आपने किसी भी पौधे को ऐसे देना है जैसे मैं आपको दे के दिखा रही हूँ। इस तरीके से क्या है कि पूरे के पूरे सोइल में एक मॉइस्चर लेवल मेंटेन हो जाता है इक्वली। ये देख रहे हो आप, मैंने प्लांट को नहीं भिगोया, मैं उसकी सोइल को भिगो रही हूँ। और कई बार दोस्तों हम शाम के वक्त जैसे पानी देते हैं ना, तो पानी की जो बूंदें हैं या मॉइस्चर वाला जो एक माहौल है वो आपके प्लांट में बन जाता है, और जिसकी वजह से भी फंगस वाले या इन्फेक्शन वाले कोई भी कीटाणु है आपके प्लांट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा यही कोशिश किया करो कि कभी सुबह के टाइम दे रहे हो ना तो सारा स्प्रिंकल करके दे दो ताकि आपकी पत्तियां वगैरह अच्छे से वॉश हो जाएं। लेकिन अगर शाम के टाइम दे रहे हो ना तो सोइल में ही पानी देना। अगर रात को पानी पत्तियों पे रुक गया और सारा मॉइस्चर वाला एक एरिया सा बन गया ना उसके चारों तरफ, तो सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन उसी वक्त होता है। और महीने में दोस्तों 3-4 बार, हफ्ते में एक ही बार कह लो, है ना, महीने में 4 हफ्ते हो ही जाते हैं, तो हफ्ते में एक बार तो आपने पानी के अंदर थोड़ा सा सोप सॉल्यूशन मिला के, और या कोई भी आपके पास ऐसा सॉल्यूशन हो, हैंड वॉश वगैरह हो गया, तो वो पानी में डाल के स्प्रे कर दिया करो। उससे क्या है, स्पाइडर वाइडर का अटैक वगैरह वो भी हट जाता है, और दूसरा कोई भी और इन्फेक्शन जो होना हो वो नहीं होता फिर। और दोस्तों तीसरी बात जो सबसे ज़्यादा प्लांट के ऊपर आती है, जब आप प्रूनिंग करते हो ना तो जो आप उसकी ब्रांच हो ना उसको ऐसे ही छोड़ देते हो, और सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन वहीं से शुरू होता है। जैसे कि हमारे शरीर पे कोई घाव हो और हम उसको खुला छोड़ दें, तो इसी तरह से दोस्तों हमारी ये ब्रांचेस होती हैं। प्रूनिंग बहुत अच्छी होती है पौधे के लिए, लेकिन आप उसको खाली ना छोड़ दें, उसको ना लॉक कर दिया करें। लॉक कैसे करें, कुछ भी नहीं है घर में तो वैक्स से लॉक कर दें, मोम को पिघला के उसको लगा दें, है ना, नेल पेंट होता है घर में उससे कर दें, या फंजीसाइड आपके पास कोई पाउडर है उसका गाढ़ा सा लेप बना के वो लगा दो। तो सबसे अच्छा मुझे वैसे मोम वाला और ये नेल पेंट वाला ही लगता है, क्योंकि और कुछ हम लगाते हैं ना तो जैसे पानी वानी देते हैं या हवा वगैरह चलती है तो झड़ जाता है। तो ये 2-3 चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं हटती हैं, जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस का घोल बना के लगा दे वो भी नहीं हटता। और बस यही ध्यान रखते हुए अपने अपने देसी गुलाब को लगाना है। और इस वक्त दोस्तों आप बटन रोज़ भी लगा सकते हो, छोटे छोटे फूल जिस पे आते हैं ना, या बेल वाला गुलाब अगर आपको नर्सरी में मिल जाता है वो भी आप लगा सकते हो। और लगाने का तरीका आपका यही है। तो ख़ास तौर पे जो बड़े साइज़ वाले गुलाब होते हैं ना, जिसपे बहुत बड़े बड़े फूल होते हैं, इंग्लिश होते हैं, हाइब्रिड होते हैं, वो थोड़ा सा अभी बच जाना, लगाने थे तो अक्टूबर में ही लगा लेते। लेकिन अगर आप देखभाल कर सकते हो, आप ठंडे इलाकों से हो तो आप बेशक लगा लेना, क्योंकि हमारे यहाँ दोस्तों गर्म मौसम रहता है, थोड़ा सा सोच समझ के पौधे लगाने पड़ते हैं। तो उम्मीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। और बिल्कुल अब आप गुलाब को लगाते वक्त बिल्कुल भी नहीं डरेंगे और देसी गुलाब की ग्रोथ आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी पहले से, अगर आप ये चीज़ें फॉलो करते हो तो। तो बस दोस्तों, thank you very much. और बिल्कुल सुंदर सुंदर प्लांट लगाओ अपने घर में, ग्रीनरी बढ़ाओ और अच्छे अच्छे काम करो जीवन में, और क्या कहूँ बताओ। <laughs> तो बिल्कुल हरियाली फैलाने से ना मन भी खुश होता है, आसपास का वातावरण भी खूबसूरत होता है और एयर में ऑक्सीजन की मात्रा भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे कि आपके काम में पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा आ जाती है। तो बस दोस्तों, thank you very much, take care of you and your plant.